नमस्कार फ्रेंड्स, मैं हूं Yogesh Vyas, computer digiclass में आप सभी का स्वागत है। आज के lecture नंबर 179 में आज हम अपडेटेड Excel फाइल के बारे में देखने वाले हैं। वो है अनाज वितरण कूपन कैसे तैयार करेंगे, और वो भी फेज1, फेज2 और फेज1, फेज2 दोनों एक साथ, वो भी एक ही शीट में 1 से 8 स्टैंडर्ड के सारे स्टूडेंट के एक साथ कूपन प्रिपेयर होगी, वो भी ऐसे फाइल जो ओपन सोर्स है और आप यूज कर सकते हो। तो computer टिप्स में 29 के वीडियो में आज हम ये देखने वाले हैं। तो चलो फ्रेंड्स शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, ये है आधार डाइस के वेबसाइट पर से डाउनलोड किया हुआ हमारे स्कूल का डेटा है, और वो डाउनलोड कैसे करते हैं वो पास वाले थंबनेल के वीडियो में आप जाकर देखोगे तो आपको पता चलेगा कि वो डाउनलोड कैसे करते हो। और फ्रेंड्स, पिछले हमने जो पास वाले थंबनेल में आप देख रहे हो वो थंबनेल के अंदर हमने देखा था कि अगर ये स्टूडेंट के name, father name, mother name और सर नेम डिफरेंट है, अलग अलग कॉलम से है, तो हमें कंबाइन कैसे करेंगे, मर्ज कैसे करेंगे। तो इस तरह से एक फंक्शन लगाकर हमने मर्ज किया था, वो पिछले वाले वीडियो में हमने देखा था। तो इस तरह से आपने डेटा प्रिपेयर कर लिया होगा। फ्रेंड्स, ये वही Excel शीट है जो Excel शीट आपको मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दे रखी है वहां पर क्लिक करने पर आपको मिल जाएगी। तो फ्रेंड्स, ये फाइल आप वहां से डाउनलोड कर ले। डाउनलोड करने के बाद ओपन करिए और ये वीडियो के साथ सीखते रहिए कि कैसे इसे यूज करना है। सबसे पहले हम यहाँ अपने अपने समिति के नेम लिखेंगे। यहाँ पर स्कूल का नाम, यहाँ तालुका, डिस्ट्रिक्ट और यहाँ मध्यान्ह भोजन केंद्र का नंबर हमारे यहाँ लिखना है। फ्रेंड्स, अब याद रहे हमारे पास यहाँ पर मध्यान्ह भोजन अलाउंस फेज, ये फेज हमारे पास यहाँ तीन फेज हो गए। यहाँ के सरकार ने तो दो फेज रखे इस तरह से, जैसे आप ड्रॉप डाउन में, यहाँ याद रहे यहाँ ड्रॉप डाउन में ही क्लिक करना है, लिखना नहीं है। जैसे ड्रॉप डाउन में लिख ओपन करेंगे वहां आपको प्रथम, द्वितीय और प्रथम एंड द्वितीय दोनों इस तरह से आपको दिखाई देगा। अगर आप यहाँ प्रथम पर क्लिक करते हैं तो आपका ये जो कूपन का प्रिंट होगा वो प्रथम फेज के जरिए ओपन होगा, जहां हमें देख कहा गया था स्टैंडर्ड 1 टू 5 को इतना और स्टैंडर्ड 6 टू 8 को इतना अनाज मिलेगा। हम यहाँ अगर द्वितीय सिलेक्ट करते हैं तो इस तरह से 1 टू 5 को 10 दिन के लिए इतना और 6 टू 8 को 10 दिन के लिए इतना अनाज मिलेगा। अगर हमने पहले और दूसरे दोनों फेज के कूपन नहीं बनाए और दोनों कूपन एक साथ बनाना चाहते हैं तो यहाँ से तीसरा ऑप्शन सिलेक्ट कीजिए, वो है प्रथम एंड द्वितीय दोनों फेज एक साथ। तो प्रथम और द्वितीय दोनों फेज में स्टैंडर्ड 1 टू 5 को इतना अनाज मिलेगा और 6 टू 8 को इतना अनाज मिलेगा। तो फ्रेंड्स, आपको कौन सा कूपन प्रिंट करना है वो आप यहाँ से जरूर सिलेक्ट कीजिए। सिलेक्ट करना मत भूले, मैं फिर से दोहरा रहा हूँ, सिलेक्ट करना मत भूले।
जैसे यहाँ आप सिलेक्ट करोगे इसी तरह आपको आगे वाले डेटा में पता चलेगा। तो चलो फ्रेंड्स हम अब आगे बढ़ते हैं। अब ये आती है दूसरी शीट, शीट नंबर है डेटा। ये दो दूसरे नंबर की शीट डेटा में हमें हमारा डेटा कॉपी करके रखना है। कैसे कॉपी करेंगे? हमारे पास ये आधार डाइस की फाइल है, हमें यहाँ से control shift down arrow select करना है और सारे स्टूडेंट के नेम सिलेक्ट करके हमें यहाँ पेस्ट करना है। पेस्ट करने के लिए ख्याल रहे हम राइट क्लिक करेंगे, पेस्ट स्पेशल में चले जाएंगे, पेस्ट स्पेशल में हम वैल्यू सिलेक्ट करेंगे, देन हम ओके प्रेस करेंगे। ये मत भूलिए फ्रेंड्स, कंट्रोल वी नहीं करेंगे। इस तरह से स्टैंडर्ड और सेक्शन मिल जाएगा। डेट आप जो भी रखना चाहते हो, समझ लो मैंने रख दी है टेन जीरो फोर टू थाउजेंड ट्वेंटी और एंटर प्रेस किया। अब हमें क्या करना है, कंट्रोल शिफ्ट डाउन एरो करना है और कंट्रोल डी अगर प्रेस कर देंगे तो इस तरह से मेरी हर जगह ये डेट कॉपी हो जाएगी। फ्रेंड्स अब आगे बढ़ते हैं, दुकानदार का नाम और उनका पता यहाँ पर हमें लिखना है। फ्रेंड्स आपके पास दुकानदार का नाम और पता होगा, वो पता जो दुकानदार का नाम और पता है वो आपको यहाँ पर लिखना है। फ्रेंड्स ये लास्ट वाली जी कॉलम जो दिख रही है ये कॉलम ऑप्शनल है, आप यहाँ कुछ डालना नहीं, लेकिन अगर आप कुछ यहाँ डालना चाहते हो तो आप डाल सकते हो। समझ लो कि मैंने यहाँ पर लिख दिया है रोल नंबर, मैं स्टूडेंट के रोल नंबर भी प्रिंट करना चाहता हूँ तो मैं इस तरह से रोल नंबर लिख दूंगा। चलो हमारा यह डेटा प्रिपेयर है। फ्रेंड्स अगर ये कॉलम आपको नहीं चाहिए तो यहाँ से हेडिंग जो है वो डिलीट कर दीजिएगा, रोल नंबर डिलीट कर दीजिए। अगर नहीं चाहे तो डिलीट कर दीजिए, अगर यूज करना चाहते हो तो आप यहाँ रख सकते हो। कहाँ यूज होगा वो हम आपको अभी दिखाता हूँ। अब हम चलते हैं कूपन की ओर। ये हमारा कूपन है फ्रेंड्स, ये कूपन थोड़े आगे वाले वीडियो के हिसाब से यहाँ से थोड़ा सा चेंज किया है। जिन जिन लोगों ने फ्रेंड्स लोगों ने मुझे कॉल किया था उस तरह से मैंने अभी चेंज करके रखा है। फ्रेंड्स आपको यहाँ अभी क्या करना है, यहाँ से आपको कूपन नंबर डालना है। यहाँ देखो कूपन नंबर यहीं लिखो, कूपन नंबर हमें यहाँ पर डालना है। अगर हम एक नंबर लिखते हैं तो एक दो तीन चार पाँच छः सात और आठ, आठ, आठ कूपन यहाँ प्रिपेयर होगा। दोस्त जैसे आप यहाँ एक नंबर लिखते हो, यहाँ नीचे नेक्स्ट नंबर कौन सा लिखना हमें नौ नंबर लिखना है। जैसे हम यहाँ नौ नंबर प्रेस करेंगे तो यहाँ हमें सजेशन मिलेगा कि अब नेक्स्ट नंबर कौन सा आएगा, वन सेवनटीन होगा। तो इस तरह से हमें यहाँ सजेशन भी मिलता रहेगा। यहाँ से सिर्फ लिखना है, लिखने के बाद मुझे सिर्फ कंट्रोल पी करके ये इसको मुझे को प्रिंट करना है। ये कूपन की शीट में आपको कोई चेंजेस नहीं करना है, कुछ भी नहीं करना है।
आप देख रहे हो यहाँ पर और यहाँ देखो 16 तारीख से लेकर 14 तारीख तक, यानी कि हमने फेज1 और 2 दोनों एक साथ सिलेक्ट करके रखे हुए हैं, तो इसके हिसाब से स्टैंडर्ड वर्क को इतना डेटा में ये मिलेगा और 6 टू 8 को इस तरह से मिलेगा। ये यहाँ पर तय है। अगर हमें यह नहीं रखना है तो हम यहाँ से द्वितीय सिलेक्ट करेंगे तो इस हिसाब इस हिसाब से यहाँ देख हमें दे, देखा जाएगा, यह डेटा यहाँ से ऑटो फिल होगा। तो फ्रेंड्स ख्याल में रहे, हम इसमें कोई चेंजेस नहीं करेंगे। हाँ, एक चेंज कर सकते हो, अगर प्रिंट के अंदर आपकी कोई कॉलम कट होती हो तो चौड़ी कर सकते हो, बड़ी कर सकते हो, विड्थ बढ़ा सकते हो। फ्रेंड्स मैंने आपको दिखाया था रोल नंबर यहाँ पर दिख रहा है, देखो रोल नंबर 9 मुझे ये मैंने ऑप्शनल यहाँ पर रखा है। अगर यहाँ आप डेटा में जाकर ये हेडिंग अगर डिलीट कर देते हो, हमने हेडिंग यहाँ से अगर डिलीट कर दिया, आप देख रहे हो कूपन में यहाँ ब्लैंक दिखाई देगा, कुछ नहीं आएगा, ये ब्लैंक है। इस तरह से आप ऑप्शन रहेगा। फ्रेंड्स मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर करें और मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें। चलो फ्रेंड्स अगले वीडियो में मिलेंगे, तब तक थैंक्स फॉर वॉचिंग। मैं हूँ Yogesh Vyas from computer digiclass. Good bye.